हाय फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं balushahi की रेसिपी। इन balushahi को मैंने चार डिज़ाइन में बनाकर तैयार किया है, तो आपको कौन सी डिज़ाइन सबसे ज़्यादा पसंद आई नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे ज़रूर बताएँ। तो फिर चलिए इनको बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हम सबसे पहले एक मिक्सिंग बाउल लेंगे और इसमें हम ऐड करेंगे 100 ग्राम घी। मैंने यहाँ पर शुद्ध देसी घी का यूज किया है। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच बेकिंग पाउडर, एक चुटकी नमक, चार छोटी चम्मच फ्रेश दही। तो दही हमें एकदम फ्रेश यूज करना है, यानी ये ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे साढ़े तीन सौ ग्राम मैदा, जिसको मैंने स्ट्रेनर की सहायता से अच्छे से छान लिया है। मैदा को भी इसमें अच्छे से मिला लेंगे। घी और मैदा को हमें अच्छे से मिलाना है। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक आटा लगाकर तैयार करेंगे। हम इसका ना बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और ना बहुत ज़्यादा टाइट आटा लगाकर तैयार करेंगे। आटा गूंदने में मैंने चौथाई ग्लास से थोड़ा सा ज़्यादा पानी यूज़ किया है। तो हाथों की सहायता से हम इस तरीके से करते हुए इसको इकट्ठा कर लेंगे। अब हम थोड़ा सा आटा लेंगे और इसमें येलो फूड कलर मिलाएंगे और इसको अच्छे से मसल मसल कर चिकना कर लेंगे। सेम प्रोसेस से हम ग्रीन कलर का भी आटा तैयार करेंगे। अगर आप फूड कलर यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो आप इनको बिना कलर के ही भी बना सकते हैं। तो अब हम इसको 15 से 20 मिनट के लिए ढककर रख देंगे, जिससे ये अच्छे से सेट हो जाए।
अब हम चाशनी तैयार करेंगे। इसके लिए एक भगोने में आधा किलो चीनी लेंगे। अब इसमें एक गिलास पानी ऐड करेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम कर लेंगे और इसको बॉईल होने देंगे। इसको हम लगातार चलाते रहेंगे, नहीं तो चीनी तली में लग जाएगी। अब हम चाशनी को चेक करेंगे। इसके लिए स्पून की हम लास्ट ड्रॉप को देखेंगे। ये देखिए, इसमें तार बनने लगा है, तो चाशनी हमारी एकदम परफेक्ट पक गई है। चाशनी को हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, नहीं तो ये चीनी की तरह जमने लगेगी।
अब हम एक कटोरी में दो टेबल स्पून मैदा लेंगे और इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक स्मूथ पेस्ट तैयार कर लेंगे। इसको अच्छे से मिलाएंगे ताकि इसमें गुठलियाँ ना रह जाएं। मैदे का घोल हमारा बनकर तैयार है। तो अब हम balushahi की पहली डिज़ाइन बनाकर तैयार करेंगे। अब हम इतनी बड़ी एक लोई लेंगे और इसको बेलन की सहायता से गोल शेप में बेल लेंगे। बस ध्यान रखिएगा, हम इसको ना बहुत ज़्यादा पतला और ना बहुत ज़्यादा मोटा रखेंगे। अब हम इतनी ग्रीन कलर की लोई लेंगे और इसको भी बेल लेंगे। इसको भी हम बहुत ज़्यादा ना पतला और ना बहुत ज़्यादा मोटा बेलेंगे। बस हमें सफ़ेद कलर वाली पूड़ी से इसको थोड़ा सा छोटा ही बेलना है। अब हम सफ़ेद वाली पूड़ी पर हरी वाली पूड़ी को इस तरीके से रख लेंगे। बस हमें इसको थोड़ा सा बीच में ही रखना है। अब हम बेलन की सहायता से इसको थोड़ा सा हल्के हाथों से बेल लेंगे। ध्यान रखिएगा, हम इसको थोड़ा सा टाइट हाथों से नहीं बेलेंगे। अब हम चाकू की सहायता से इसको चार बराबर भाग में इस तरीके से कट कर लेंगे। हमें इनको बराबर पीसेस में ही कट करना है। अब हम एक पीस को इस तरीके से मोड़ेंगे और सेम प्रोसेस से हम दूसरे हिस्से को भी इस तरीके से मोड़कर इसके ऊपर रख लेंगे और चारों हिस्सों को हम एक के ऊपर एक इस तरीके से रखते जाएंगे। अब हम इसको इस तरीके से करते हुए इसकी दोनों किनारों को हम थोड़ा सा दबाते हुए चिपका लेंगे।
अब हम चाकू की सहायता से इसको बीच से इस तरीके से करते हुए कट कर लेंगे। हमें इसको बीच से ही कट करना है। अब हम इनको इस तरीके से करते हुए ऐसे जोड़ेंगे। अब हम इसके नीचे वाले भाग को इस तरीके से थोड़ा सा चिपकाते हुए बाहर की ओर खींचेंगे और इसमें मैदे का घोल लगाते हुए हम इसके आगे वाले भाग को अच्छे से चिपका लेंगे और इनके किनारे के हिस्सों को भी हम मैदे का घोल लगाकर अच्छे से चिपका लेंगे ताकि ये फ्राई करते हुए खुले ना। अगर आप इसमें ग्रीन कलर का यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो आप इनको नॉर्मल भी बना सकते हैं। तो ये लीजिए, हमारी पहली डिज़ाइन बनकर तैयार है। अब हम balushahi की दूसरी डिज़ाइन बनाएंगे। इसके लिए हम इतना आटा लेंगे और इसको हाथों से इस तरीके से करते हुए लंबा कर लेंगे। ध्यान रखिएगा, हमें इसको चिकना कर लेना है और इसको अच्छे से लंबा कर लेना है। हम बेलन की सहायता से इसको इस तरीके से बेल लेंगे। बस हमें इसके ऊपर वाले इतने हिस्से को नहीं बेलना है। अब हम इसके इस साइड से इसको रोल कर लेंगे। तो ये देखिए, मैंने इसको इस तरीके से रोल कर लिया है। अब हम एक स्टिक लेंगे और इसकी सहायता से इस पर इस तरीके से डिज़ाइन बनाएंगे। अगर आपके पास ऐसी कोई स्टिक नहीं है तो आप चाकू की मोटी साइड से भी इसको बना सकते हैं। अब हम इसको इस तरीके से थोड़ा सा फोल्ड करेंगे। मैदे का घोल लगाकर हम इसको इस तरीके से इस पर चिपकाएंगे और फिर हम इसके इस हिस्से को थोड़ा सा चिपकाते हुए बाहर की ओर खींचेंगे और स्टिक की सहायता से हम इस पर इस तरीके से डिज़ाइन बना लेंगे। तो ये लीजिए, balushahi की दूसरी डिज़ाइन भी बनकर तैयार है। तो अब हम balushahi की तीसरी डिज़ाइन बनाकर तैयार करेंगे। इसके लिए हम इतनी बड़ी एक लोई लेंगे और इसको चारों तरफ से बराबर बेल लेंगे। हमें इसको गोल शेप में बेलना है और हाँ, हम इसको ना बहुत ज़्यादा पतला और ना बहुत ज़्यादा मोटा बेलेंगे। अब हम चाकू की सहायता से इसको इस तरीके से छः बराबर पीसेस में कट करेंगे। ध्यान रखिएगा, हमें इनको एक साइज़ में कट करना है। अब हम इसके एक पीस को इस तरीके से कट करेंगे। सेम प्रोसेस से हम सारे पीसेस को कट कर लेंगे। हम इसके एक पीस को इस तरीके से रखेंगे और इस पर सूखी मैदा को इस तरीके से लगा लेंगे। अब हम इसके ऊपर दूसरे पीस को रखेंगे और इसके ऊपर भी हम सूखी मैदा को लगा लेंगे। सेम प्रोसेस से हम एक के ऊपर एक सारे पीसेस को रख लेंगे। बस ध्यान रखिएगा, इनको रखते समय हमें सूखी मैदा को भी स्प्रिंकल करते जाना है। हम स्टिक की सहायता से इसके इस भाग को इस तरीके से दबाएंगे। अब हम इसको पलटते हुए इसके इस साइड को भी स्टिक की सहायता से इस तरीके से दबाएंगे। अब हम इसके इस भाग को इस तरीके से मोड़ कर रखेंगे। अब हम इसके दोनों किनारों को थोड़ा सा दबा देंगे। अब हम इसके इस साइड की इस स्ट्रिप्स को मैदे का घोल लगाकर इसको यहाँ पर जोड़ देंगे। अब हम दूसरी स्ट्रिप लेंगे और इसको भी मैदे का घोल लगाकर इसको इस तरीके से यहाँ पर चिपका देंगे। सेम प्रोसेस से हम सारे स्ट्रिप्स को इस तरीके से चिपकाते जाएंगे। सेम प्रोसेस से हम दूसरी साइड्स की स्ट्रिप्स को भी इस तरीके से इस पर मैदे का घोल लगाकर इनको यहाँ पर चिपकाते जाएंगे। बस मैदे का घोल लगाकर हमें इनको अच्छे से चिपकाना है ताकि ये फ्राई करते हुए खुले ना। अब हम दोनों साइड्स को इस तरीके से थोड़ा सा दबा देंगे। तो आप देख सकते हैं कि इसमें कितनी सारी लेयर्स अभी से दिखने लगी हैं। अब हम balushahi की चौथी डिज़ाइन बनाकर तैयार करेंगे। इसके लिए हम पीले रंग की इतनी बड़ी एक लोई लेंगे और इसको बेलन की सहायता से बेल लेंगे।
हमें इसको ना बहुत ज़्यादा पतला और ना बहुत ज़्यादा मोटा बेलना है। तो ये देखिए मैंने इसको गोल शेप में इतना बड़ा बेल लिया है। सेम प्रोसेस से हम सफ़ेद कलर की भी पूड़ी बनाकर तैयार कर लेंगे। और अब हम चाकू की सहायता से इनको चार बराबर भाग में कट कर लेंगे। इसी तरीके से हम इसको भी चार बराबर पीसेस में कट कर लेंगे। अब हम इसके एक भाग को लेंगे और इसको इस तरीके से मोड़ेंगे। अब हम एक सफ़ेद वाला हिस्सा लेंगे और उसको भी इस तरीके से मोड़कर इसके ऊपर इस तरीके से रखेंगे। सेम प्रोसेस से हम सारे पीसेस को इसी तरीके से फोल्ड कर लेंगे और इनको इस तरीके से अल्टरनेट रखते चले जाएंगे। हमें यहाँ पर एक बात का ध्यान रखना है कि सफ़ेद वाले भाग पर हमें पीला और पीले भाग पर सफ़ेद को रखना है। अब हम इसको इस तरीके से रखेंगे। अब इसके बीच वाले पोर्शन को हम उंगलियों की सहायता से थोड़ा सा दबाएंगे और फिर हम स्टिक की सहायता से इसके बीच वाले पोर्शन को इस तरीके से दबाएंगे। अब हम मैदे का घोल लगाकर इन स्ट्रिप्स को इस तरीके से जोड़ते चले जाएंगे। हमें मैदे का घोल लगाकर इनको अच्छे से चिपकाना है ताकि ये फ्राई करते हुए खुले ना। तो सेम प्रोसेस से हम सारे स्ट्रिप्स को एक दूसरे में जोड़ते चले जाएंगे और ध्यान रखिएगा इन स्ट्रिप्स को हम थोड़ा सा घुमाते हुए चिपकाएंगे। तो ये देखिए मैंने सारी स्ट्रिप्स को चिपका लिया है। तो ये लीजिए balushahi की चौथी डिज़ाइन भी बनकर तैयार है। अब हम इनको फ्राई करेंगे। इसके लिए कढ़ाई में ऑयल लेंगे और ऑयल को गर्म कर लेंगे। तो ऑयल हमें मीडियम फ्लेम पर गर्म करना है। तो अब हम ऑयल को चेक करेंगे। इसके लिए हम इसमें थोड़ा सा आटा डालेंगे। देख सकते हैं कि ये बबल्स आते हुए धीरे से ऊपर उठ रहा है। तो ऑयल हमारा एकदम परफेक्ट गर्म है और गैस की फ्लेम को हम धीमा कर लेंगे। तो अब हम इसमें balushahi को फ्राई करेंगे। तो balushahi को हम इसमें एक एक करके डालेंगे। बीच में हम गैस की फ्लेम को एक से दो मिनट के लिए मीडियम कर लेंगे। ध्यान रखिएगा ऑयल बहुत तेज़ गर्म नहीं होना चाहिए। तो थोड़ी देर में हम देखेंगे कि balushahi का कलर चेंज होने लगा है। ध्यान रखिएगा हमें इनको तेज़ आंच पर नहीं सेकना है। balushahi हमारे तो सेक कर तैयार है। अब हम इनको ऑयल से निकाल लेंगे। तो हमने जो balushahi के लिए चाशनी बनाकर तैयार की थी वो भी थोड़ी सी ठंडी हो गई है। तो अब हम balushahi को इसमें डालेंगे। आप चाहें तो चाशनी में थोड़ी सी इलायची और केसर भी डाल सकते हैं। तो बस हमें यहाँ पर एक बात का ध्यान रखना है कि चाशनी बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होनी चाहिए और बिल्कुल ठंडी भी नहीं होनी चाहिए। आप चाहें तो चाशनी में थोड़ी सी पिसी हुई इलायची और केसर का भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इनको 20 से 25 मिनट के लिए चाशनी में डिप रहने देंगे और इसके बाद हम balushahi को चाशनी से बाहर निकाल लेंगे। आप इन balushahi को 10 से 12 घंटे बाद खाइएगा क्योंकि चाशनी इसमें अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाती है, जिससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। बाय।